Hello everyone, welcome back to our channel FOSTERACADEMY and I hope you well and healthy. This is Shweta Panchal. स्वागत है आपका इस क्लास में। और आज की इस वीडियो में हम EMRS TGT SOCIAL SCIENCE का हिस्ट्री पोर्शन, जिसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चल रहे हैं और इसका पार्ट नंबर 5 आज हम डिस्कस करेंगे। अदर पार्ट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ना चाहते हैं तो वहां पर भी लिंक मेंशन है। अदर सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट के लिए जैसे कि इकोनॉमिक्स या फिर ज्योग्राफी वगैरह की प्लेलिस्ट, एमसीक्यूज की प्लेलिस्ट है, वहां पर आप जाकर चेक कर सकते हैं, आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको ऐसे ही एमसीक्यूज आगे चाहिए तो, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको फर्दर पता चल जाए। जब let's start with question number 1। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी आईसीजे जो है उसमें कितने न्यायाधीश हैं? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को इसके अलावा विश्व न्यायालय भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी 15, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी। हेडक्वार्टर की अगर बात करें, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है द हेग, ये कहाँ पर है? नीदरलैंड्स में, ठीक है। और जगह का नाम क्या है? पीस पैलेस, ठीक है, पीस पैलेस। और अगर ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो इंग्लिश एंड फ्रेंच जो है ये यहाँ की, इसकी आईसीजे की जो है ऑफिशियल लैंग्वेजेस है। और जज, जो जजेस है उनका डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग तरीके से किया गया, जैसे कि अफ्रीका से 3 होंगे, एशिया से 3 होंगे, ऐसे करके सारे के सारे जजेस डिवाइड किए गए हैं, कितने कहाँ से कॉन्टिनेंट से कितने होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। 1929 की जो आर्थिक महामंदी थी उस समय में जर्मनी में बेरोजगारों की जो संख्या है वो कितनी जा पहुंची थी? तो आपको पता है इकोनॉमिक डिप्रेशन के बारे में जो पूरा वर्ल्ड है वो इससे प्रभावित हुआ था। तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, लगभग 60 लाख लोग। और ऐसा कहा जाता है कि लोग गले में तख्ती पहनकर घुमा करते थे एक पूरा इस तरीके से लिखकर कि अगर किसी को कोई भी काम हो तो हम वहां पर अवेलेबल हैं। मतलब बहुत ही बुरी हालत हो गई थी उस वक्त। क्वेश्चन नंबर 3 है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी आईसीजे जो है उसके न्यायाधीश जो हैं उनका कार्यकाल कितना होता है? तो इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 9 वर्ष का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 26 जून 1945 में, 26 जून 1945 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएन जो है उसका कौन सा अंग अपने विशिष्ट एजेंसियों के कार्य के समन्वय के लिए उत्तरदायी है? ठीक है, आपको, आपको ये तो पता ही होगा यूएन की स्थापना कब हुई थी, जो हमने अभी बात की 1945 में। इससे पहले भी आपका एक ऑर्गेनाइजेशन आया था, क्या आप उसका नाम कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं? और उस ऑर्गेनाइजेशन की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी यही थी कि जो वर्ल्ड लेवल पे पीस जो है वो बनाए रखना, शांति बनाए रखना और झगड़े वगैरह इसको अवॉइड करना। तो ये तो बात हुई 1945 की। क्या इससे पहले कोई एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन आया था, चाहे वो स्थापित रह पाया या नहीं रह पाया, सक्सेसफुल था या नहीं, लेकिन इससे पहले एक और ऑर्गेनाइजेशन भी आया था, क्या आप उसका नाम कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं? अगर आपको पता है तो बताइए जरूर। वो है उसका कौन सा अंग है जो अपनी विशिष्ट एजेंसियों के कार्य के समन्वय के लिए उत्तरदायी है? इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक और सामाजिक परिषद। आर्थिक और सामाजिक।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, किस घटना से राजनीतिक रेडिकलवादी विचारों को बल मिला? यानी वो ऐसी कौन सी घटना घटित हुई थी जिसकी वजह से देश में इतना ज्यादा कह सकते हैं कि खलबली मच गई थी कि जो रेडिकलवादी विचारधारा है उसको ज्यादा लोग अब समझने लगे थे। या फिर होता है ना कि एक कंट्री में, जैसे कि यहाँ पर हम इसका जो आंसर देखेंगे सबसे पहले वो देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का आंसर है 1923 का आर्थिक संकट। तो जब कोई देश किसी आर्थिक संकट से गुजर रहा होता है, यानी देश में खाने पीने जैसी चीजों की भी कमी हो जाए, लोगों के पास काम नहीं है, तो फिर वो उस विचारधारा से हटने लगते हैं जो उस वक्त प्रेजेंट में होती है। तो वही वाली सिचुएशन देखने को मिली थी यहाँ पर भी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, कौन संयुक्त राष्ट्र संगठन की विशिष्ट एजेंसी नहीं है? यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अंग हैं उनमें से कौन सा एक उसका एक पार्ट नहीं है? तो इसका जो आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अब अगर इसकी स्थापना की बात करें तो ये हुई थी फर्स्ट ऑफ जनवरी 1995 में। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर देखें तो ये रहेगा आपका जेनेवा में, और जेनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, फ्री कोर क्या था? फ्री कोर क्या था? तो ये था आपका पुराने सैनिकों का एक संगठन जो कि जो प्रदर्शनकारी थे उनको भगाने के लिए या फिर उनको हटाने के लिए वहां से इसका काम आ, मतलब इसका काम यही था, प्रदर्शनकारी जो थे उनको हटाना। क्वेश्चन नंबर नाइन है, या फिर कह सकते हैं सरकार के कहने पर जो भी काम उनको दिया जाता था वो करते थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जर्मनी को संकट से निकालने के लिए डव्स योजना किसने बनाई? जर्मनी को संकट से निकालने के लिए डव्स योजना जो है वो किसने बनाई थी? तो इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसमें जो है थोड़ी सी छूट दी गई थी कि भाई इतना तुम्हारे पास फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो हर्जाने का जो रकम थी उसको लेकर कुछ वो किया गया था इसमें, ठीक है, रिलैक्सेशन दिया गया था। क्वेश्चन नंबर टेन है, किस राज्य के शासक को अंग्रेजों ने कुशासन के बहाने सत्ता को हटा सत्ता से हटा दिया था? यानी आपको पता ही है जो अंग्रेज थे वो अलग अलग तरीके की नीतियां अपनाते थे ताकि भारत को अपने कंट्रोल में कर सकें, जो राजा नहीं उनको कंट्रोल में करने दे रहे हैं अपने स्टेट को या फिर अपने जो भी प्रोविंसेस थे उनको। तो इसका जो आंसर जाएगा ये जाएगा आपका अवध। ठीक है, अवध। किस राज्य के शासन को अंग्रेजों ने कुशासन के बहाने, तो यहाँ पर आपने हड़प की नीति सुना होगा जो कि इसके साथ एक और नाम जुड़ा हुआ है, ये आपका डलहौजी। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ जाता है आपका। तो हड़प की नीति दो तरीके से अपनाई, एक तो उत्तराधिकार वाली अपनाई थी, मतलब कई तरीके इन्होंने अपनाए थे। एक था आपका कुशासन, यानी कि आप जो शासन है वो ठीक तरीके से नहीं कर रहे हैं तो उसको हम रख लेंगे अपने पास। और एक आपको पता ही है उत्तराधिकारी वाली थी कि अगर अपना अपना उत्तराधिकारी नहीं है तो फिर उसको उस जगह को भी हम अपने कंट्रोल में कर लेंगे, जैसा कि झांसी में हुआ था, है ना, आपको याद होगा तो। तो ये था आपका कुशासन को लेकर। नेक्स्ट है आपका question number eleven, Nordic German आर्य कहाँ के रहने वाले थे? इसका आंसर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जर्मन। तो लिखा ही यहाँ पर जर्मन, ठीक है, तो आंसर आपका जाएगा जर्मन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई द्वारा किस स्थान पर अंग्रेजों के अंत में, अंग्रेजों से अंत में हार मान ली थी? यानी झांसी की रानी जो है खूब लड़ी थी, लेकिन वो इतना नहीं लड़ पाई, जब थक गई या फिर जो एंड चल रहा था उनकी लड़ाई का, उसमें अंग्रेजों के, के साथ अंत में उनको लास्ट टाइम जो था उनका कहाँ था, तो आपसे ये पूछा गया है। तो ये रहा इसका answer option number B, Kota की सराय, ठीक है, यहाँ पर तो लक्ष्मीबाई ने खूब अच्छे से अपना युद्ध लड़ा था, लेकिन एंड उनका कहाँ पर हुआ था? कोटा की सराय, ये जगह है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, संसार का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज वाला स्ट्रीट एक्सचेंज स्थित है कहाँ पर? तो इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका में। इसका नेम मेंशन कीजिए आप कमेंट सेक्शन में अगर आपको पता है तो जरूर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, धुरी शक्तियां किन देशों को कहा गया? धुरी शक्तियां किन देशों को कहा गया? तो इसका आंसर आपका जाएगा option number B, Germany, Japan और इटली, ठीक है, जर्मनी, जापान और इटली। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारे पास, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास किस पुस्तक द्वारा लिखा गया था? तो इसका आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वीर सावरकर, ठीक है, वीर सावरकर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में कौन सी घटनाओं को सही कालक्रम, कालक्रम के अनुसार आपको लगाना है? तो इसका आंसर क्या जाएगा बताइए जल्दी से। यानी पहले कौन सी घटना घटी थी, उसके बाद और फिर थर्ड नंबर पर। तो इसका जो आंसर जाएगा आपका ये जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बंगाल का विभाजन हुआ था सबसे पहले, उसके बाद कांग्रेस, कांग्रेस का सूरत विभाजन हुआ था और फिर लखनऊ संधि हुई थी। अगर हम बंगाल की बात करें यहाँ पर तो ये उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हुआ था। उसके बाद सूरत जो है उसका कांग्रेस का विभाजन हुआ था, सूरत अधिवेशन इसको कहा जाता है उन्नीस सौ सात में। और इसके बाद फिर लखनऊ की अगर हम बात करें तो ये रहेगा आपका उन्नीस सौ सोलह, ठीक है। इस तरीके से कालक्रम रहा और इस तरीके के क्वेश्चन आपको आ जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा डेट्स वगैरह याद रखनी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अठारह सौ सत्तावन में बरेली में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? हम यहाँ पर बात कर रहे हैं बरेली की, ठीक है। तो बरेली का किसने किया था? खान बहादुर खान द्वारा, खान बहादुर खान, ठीक है। और इसमें इनके नाम के साथ रोहिला भी लगेगा, खान बहादुर खान रोहिला, जिनका जन्म जो है अठारह सौ तेईस में हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पर। रोलेट एक्ट जो है उसको कब लाया गया था या फिर कौन से वर्ष में उसको पारित किया गया था? इसका आंसर आपका जाएगा नाइनटीन नाइनटीन में। इस एक्ट के बाद ही तो सारी चीजें शुरू हुई थी ना। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, लखनऊ में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह जो है वो उसका नेतृत्व किसने किया? यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है लखनऊ। तो लखनऊ का आपको पता ही किसने किया था? बेगम हजरत महल, ठीक है, बेगम हजरत महल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, मपीला या फिर मोपला विद्रोह जो है वो कौन से राज्य से संबंधित रहा? तो इसका आंसर आपका जाएगा केरल, ठीक है, केरल राज्य से संबंधित रहा। लगभग उन्नीस सौ इक्कीस में ये शुरू हुआ था। और ये शुरू किसके खिलाफ हुआ था? अंग्रेजों और भारतीय जो ट्रेडर्स कह सकते हैं, व्यापारी कह सकते हैं उनके खिलाफ, और या फिर जो जमींदार हैं उनके खिलाफ। क्वेश्चन नंबर 21 पर आते हैं, कूका आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? तो कूका आंदोलन आपका संबंधित है पंजाब से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, बंगाल विभाजन के तुरंत बाद किस आंदोलन में भाग लिया गया था, यानी उसके बाद कौन सा आंदोलन आया था तुरंत बाद? तो इसका आंसर आपका जाएगा स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन जिसमें गांधी जी ने खा, खादी वगैरह की बात की थी कि अपने ही देशों की चीजें होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं, सहायक संधि गठबंधन की प्रणाली को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय मूल शासक कौन था? तो इसका आंसर रहेगा आपका हैदराबाद का निजाम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, नवंबर 1941 में द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका का प्रवेश मुख्यतः किस कारण से हुआ था? तो इसका आंसर आपका जाएगा option number A, Pearl Harbor पर जापानी हमले के कारण, ठीक है। इससे पहले वो इनडायरेक्ट तरीके से सपोर्ट कर रहा था, लेकिन फिर डायरेक्ट हो गया था वो 1941 में इस हमले के बाद से, ठीक है। फाइव, यूएनओ के एकमात्र महासचिव कौन थे जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी? तो इसका आंसर आपका जाएगा option number B, Dag Hammarskjold, ठीक है, डैग हमार्स्कर्जोल्टी, ठीक है। तो ये थे आपके 25 क्वेश्चंस और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। Thank you so much watching this video. Comment section में आप अपने क्वेरीज वगैरह जो भी पूछ सकते हैं।